अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Maa ki Bavarchi। तो आज बनाएंगे जी वही प्रीमिक्स से कुकर में केक, और ये जो है मैं कोकोनट केक बना रही हूँ, वो भी कुकर में। और सुनने में जैसे अच्छा लग रहा है कुकर में कोकोनट केक, तो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर है दो कप के करीब ये प्रीमिक्स, तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक मुट्ठी भर के, मेरी मुट्ठी है तो सौ ग्राम है ये, तो हंड्रेड ग्राम के करीब मैंने ये कोकोनट लिया हुआ है और उसको अच्छे से ग्रेट किया। नॉर्मल जैसे कोकोनट होता है घर में वही कोकोनट, और उसको ग्रेट कर लिया अच्छे से और इस तरह से मिक्स करना है ड्राई इंग्रेडिएंट्स में, सही है। तो देखिए तीन कप ये हो चुका है। अगर लेवल लेवल लेंगे तो तीन कप है, तो अगर भर भर के लेंगे तो ढाई कप ये प्रीमिक्स था, दो कप से थोड़ा सा ज़्यादा, और इसमें मैंने आधा कप के करीब जो है ये अपना खोपरा डाल दिया है, कोकोनट डाल दिया, ड्राई कोकोनट। इसको आप ग्राइंड भी कर के डाल सकते हो, इस तरह से मैंने ग्रेटर से ग्रेट किया हुआ है उस तरह से भी डाल सकते हो। और अब इसमें बारी आ जाती है ऑयल या फिर बटर, आपकी मर्ज़ी है। तो दो कप हमारा, दो से ढाई कप है प्रीमिक्स, तो इसमें जाएगा seven to eight tablespoon oil. Oil भी डाल दो, बटर भी डाल दो, आपकी मर्ज़ी है। और सात से आठ टेबल स्पून मैंने बटर ऑयल डाल दिया। ऑयल डालने के बाद यहाँ पर आ जाती है बारी वनीला एसेंस की। आप इसमें आपके घर में कोई भी वनीला एसेंस नहीं है, मिल्क एसेंस नहीं है, कोई भी नहीं है, बस इलायची का पाउडर भी डाल सकते हो आप इसमें। मैंने हाफ टी स्पून वनीला एसेंस डाल दिया। और ये देखिए यहाँ पर मैं मिल्क एसेंस ऐड कर रही हूँ। मिल्क एसेंस ये आपको कोई भी बेकरी शॉप में जहाँ पर आप वनीला एसेंस ख़रीदते हो, मिल्क मेड सॉरी ये अपना विपिंग क्रीम वगैरह सब ख़रीदते हैं, वहाँ सब ये मिल जाएगा। मिल्क एसेंस, वनीला एसेंस, सारे एसेंस इसमें मिल जाते हैं। और मैंने आधा कप के करीब यहाँ पर पानी डाल दिया इसमें और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। पानी डालने का मकसद बस ये है कि इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ाता है केक की पानी, क्योंकि मिल्क पाउडर इसमें ऑलरेडी डाल चुकी हूँ मैं, तो इस वजह से भी नहीं डाल रही पानी। देखिए थ्री फोर्थ कप यहाँ पर पानी लग चुका है मुझे। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन, दूध गर्म करने वाले बर्तन को ग्रीस कर लिया था ऑयल से और मैदे से डस्ट कर लिया और इसी में डाल दिया। और यहाँ पर कुकर मैं गर्म कर चुकी हूँ। एक नॉर्मल सा स्टैंड रख लें। स्टैंड रखने के बाद जो है देखिए इस तरह से रखना है और कुकर में जो जिस भी बर्तन में आप बना रहे हो वो देखिए इस तरह से रख दें। देखिए इस तरह से टिन रख दिया जिस भी बर्तन में आप बना रहे हो, और ढक्कन में से रबर निकालना है और ऊपर से सीटी निकाल देनी है जब आपने केक बेक करना है तो। तो देखिए इस तरह से बंद कर देना है और रख देंगे। 25 से 30 मिनट में आपका एकदम फर्स्ट क्लास केक बनकर तैयार हो जाएगा। और केक में यही वजह है कि कुकर का केक और अवन के केक में फ़र्क ये है, देख सकते हो आप, जैसे कि 25 से 30 मिनट में ये बन चुका है, 30 मिनट में ये बना था। तो ऊपर की लेयर जो है थोड़ी सी इसकी कलर नहीं आता, बस यही फ़र्क है इसमें, दूसरा कोई भी नहीं। टेस्ट बहुत अच्छा आता है टेक्सचर सब वही सेम, बट ऊपर का कलर थोड़ा सा ये हल्का आता है कुकर में बनाएँगे तो। तो यहाँ पर ये केक मैंने निकाल लिया है और इसको अब मैं कट करके बताऊँगी। देखिए कितना स्पॉन्जी ये बना है। और यहाँ पर मैं इसको कट करके बता रही हूँ और इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए सिर्फ़ पानी डाला जाता है। और वैसे आप दूध भी डाल सकते हो, दो चार दिन अगर रख रहे हो तो दो, दूध डाल दो, अगर चार आठ दिन रखना चाहते हो तो थोड़ा सा पानी डाल दो। वैसे मिल्क पाउडर डालने के बाद पानी डालना, दूध डालने की कोई ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि मिल्क पाउडर में अच्छा सा टेस्ट आ जाता है, इसलिए मिल्क पाउडर डालें या फिर, या आप मिल्क डाल दें, आपकी मर्ज़ी है। या फिर आप दो भी अगर डालना चाह रहे हो, मिल्क भी डाल रहे हो, मिल्क पाउडर भी डाल रहे हो तो वो बहुत अच्छा रिच एकदम बहुत बेहतरीन सा केक बनकर तैयार हो जाएगा। उसकी सेल्फ लाइफ बस थोड़ी सी कम हो जाएगी, दूसरा कोई भी फ़र्क नहीं है। देखिए एकदम मैंने गरम गरम इसको कट किया है और ये टी टाइम केक के लिए तो बहुत बेहतरीन है, तो इसको बनाइएगा ज़रूर। आपके बच्चों के लिए बेहतरीन या फिर बड़ों के लिए भी बेहतरीन सा ये लाइट वेट केक एकदम बनकर तैयार हो जाएगा। बनाइएगा ज़रूर, ट्राई ज़रूर कीजिएगा और ट्राई करने के बाद कमेंट के ज़रिए अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। तो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब लाइक करें। तो इसी तरह से मिलते हैं अच्छी रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।